गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज मैं आपको वैचित्रमय असम पूरक पाठ्य पुस्तक से बोडो जनजाति के बारे में बताऊंगा। बोडो लोग बोडो लोग पूर्वोत्तर भारत की आदिम जनजाति है। पूर्वोत्तर भारत के असम राज्य के मूल निवासी है और भारत की एक महत्वपूर्ण जनजाति है। बोडो समुदाय स्वयं एक बृहत बोडो कछारी समुदाय का हिस्सा माने जाते हैं। 2011 को भारतीय राष्ट्रीय गणना में, जनगणना में लगभग 20 लाख भारतीयों ने स्वयं को बोडो बताया था, जिसके अनुसार वे असम की कुल आबादी के पाँच प्रतिशत ही है। भारतीय संविधान की छठी धारा के तहत वे एक अनुसूचित जनजाति है। बोडो लोगों की मातृभाषा भी बोडो भाषा कहलाती है, जो एक ब्रह्मपुत्री भाषा है। ब्रह्मपुत्री भाषाएँ तिब्बती बर्मी भाषा परिवार की एक शाखा है। भाषा साहित्य, धर्म और समृद्ध संस्कृति के साथ बोडो असम में निवास करने वाले एक विशिष्ट जनजाति है। सर एडवर्ड गेट के अनुसार असम और उत्तर पश्चिम बंगाल में बोडो लोगों का विशाल साम्राज्य था। वर्तमान में बोडो लोग असम के विभिन्न स्थानों में निवास कर रहे हैं। कहाँ निवास कर रहे हैं? जैसे कोकराझार, चिरांग, बाक्सा, उदालगुड़ी आदि बोडो क्षेत्र हैं।
इसके अलावा बोडो मूल के सोनोवाल कछारी, ठेंगाल कछारी, सुतिया, देवरी, लालूंग, राभा, गारो, हजंग और त्रिपुरी लोग लखीमपुर, तिनसुकिया, डिब्रूगढ़, शिवसागर आदि स्थानों में निवास करते थे। बोडो लोगों की अपनी समृद्धशाली भाषा है। बोडो भाषा चीन के तिब्बती बर्मी परिवार की भाषा है। बोडो भाषा संविधान की आठवीं अनुसूची में अनुसूची में दर्ज है। बोडो भाषा संविधान की आठवीं अनुसूची में दर्ज है। बोडो साहित्य सभा के लिए सबसे गौरवमय उपलब्धि ये है कि इसने बोडो लोगों के लिए प्राथमिक स्तर से लेकर उच्च शिक्षा के स्तर तक की शिक्षा को अपनी मातृभाषा में उपलब्ध कराकर एक असंभव जैसे कार्य को संभव कर दिखाया। इसने दूसरा बड़ा काम किया है। बोडो हिंदी अंग्रेजी शब्दकोश का निर्माण किया। इस संस्था का अपना भवन बनाना भी एक बड़ी उपलब्धि है। बोडो भाषा की पहली पुस्तक गंगाचरण कछारी गंगाचरण कछारी की बड़ो फिसा ओ आइन 1915 है। बोडो लोगों का प्राचीन धर्म बार्थो है। बार्थो बोराई बोडो लोगों के श्रेष्ठ देवता है। ये लोग बार्थो पूजा बड़ी श्रद्धापूर्वक करते हैं और साथ ही साथ यहाँ के पुरुष और महिलाएँ भी अधिक परिश्रमी होते हैं। उनके पहनावे, वाद्य, नृत्य, गीत की एक अलग ही पहचान है।
इन लोगों ने असम की प्रगति में अपना बहुत अमूल्य योगदान दिया है। और यहाँ के जो मुख्य प्रख्यात कलाकार है, शोभा ब्रह्म, कामिनी कुमारी नर्जरी, शहीद बिनेश्वर ब्रह्म, बोडो जनजाति के ही अमूल्य हस्ताक्षर थे। बोडो लोगों के बारे में लिखी गई इनकी दो पुस्तकों के नाम है, फेमाल मिजिंग और जुजाइनी है। इन लोगों के पारिवारिक वेशभूषा में इस्तेमाल किए गए कुछ फूलों के नाम भी है। दाउथुआगान, फारेओमेगन, मुफूर, आफा, दावराई मेकअप इत्यादि। असम में बोडो जनजाति साहित्यकार थे। कौन? श्री बिनेश्वर ब्रह्मा, जो कि बोडो साहित्य के सभा के अध्यक्ष भी थे। साथ ही साथ वे तेजस्वी, ओजस्वी, वक्ता, देशभक्त और विदेशी षड्यंत्रों के खिलाफ निर्भीकता से लोहा लेने वाले। वे पूर्वांचल में देवनगरी और हिंदी के लिए काम करते थे। अनेक वर्षों से बोडो साहित्य सभा में बोडो भाषा देवनागरी में लिखने का संकल्प किया हुआ था। बोडो पुस्तक देवनागरी में छपती थी। ये सब उन ईसाई पृथक अदियों को सहन नहीं हुआ, जो वर्षों से पूर्वांचल की जनजातियों को शेष देश की मुख्य धारा से काटने में जुटे हुए थे। उन्होंने छल बल से बोडो भाषा के लिए रोमन लिपि प्रचलित करवाना शुरू किया। जब देशभक्त बोडो लोगों ने इसका विरोध करना शुरू किया तो परिणाम स्वरूप बिनेश्वर ब्रह्मा को हत्या के रूप में सामने आया। देवनागरी का की तिलक अपने लहू से करने वाले शहीद विनेश्वर ब्रह्म इसलिए देवनागरी के नव देवता कहे गए।
बिनेश्वर ब्रह्मा सन उन्नीस सौ छियानवे में बोडो साहित्य सभा के अध्यक्ष बने और 1999 में वे फिर से अध्यक्ष बनाए गए। असम में बोडो भाषा के लिए लिपि को लेकर कई बार आंदोलन हुआ और विनेश्वर ब्रह्मा ने रोमन लिपि के स्थान पर देवनागरी लिपि का समर्थन किया और वो स्वीकार कर ली गई। लेकिन राज्य में चर्च एवं उसके द्वारा समर्थित आतंकवादी गुट National Democratic Front of Bodoland NDFB के दबाव से बोडो साहित्य सभा में फिर से लिपि का प्रश्न उठाया गया। बिनेश्वर ब्रह्म ने इस बार भी देवनागरी लिपि का समर्थन किया और एनडीएफबी की धमकियों की उपेक्षा की। इस बार उन्हें इसका परिणाम भुगतना पड़ा और सशस्त्र आतंकवादियों के समर्थन के कारण उनकी हत्या कर दी गई। धन्यवाद।